तो दोस्तों आपका स्वागत है Indian Industrial Tutorial में। तो दोस्तों हम फिर से हाजिर हो गए कुछ वॉकिंग इंटरव्यू कुछ रिक्रूटमेंट लेके। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, हमारा एक टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर हम सारी जॉब अपडेट लेके आते हैं और वो भी टाइम टू टाइम। अगर आपको टाइम टू टाइम चाहिए तो आप टेलीग्राम पर जाइए और टेलीग्राम पर सर्च कीजिए Indian Industrial Tutorial और ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको टाइम टू टाइम सारी जॉब अपडेट मिलती रहे। तो चलते हैं हम दोस्तों मेन मकसद की ओर। तो दोस्तों पहले जो वैकेंसी SAIL में, मैं आपको पहले ही बता दूँ, इसमें मल्टीपल वैकेंसी हैं। ऐसा ना देखें सीनियर कंसल्टेंट दिख रहा है तो आप मर गया, नहीं है, सबके लिए वैकेंसी है, अलग अलग डिपार्टमेंट वैकेंसी है। नोटिफिकेशन को लास्ट तक देखें। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे कि जो वैकेंसी SAIL में है, यहाँ पर सीनियर कंसल्टेंट के लिए वैकेंसीज हैं, आप देख लो सामने, तो उसके लिए वो क्वालिफिकेशन नहीं बताया गया है। फिर आप देखोगे तो सीनियर मेडिकल ऑफिसर्स के लिए भी वैकेंसीज हैं, जो पीजी डिग्री में आ गया, अलग अलग डिपार्टमेंट में कंसल्टेंट के लिए वैकेंसी है। उसके लिए ईयर भी बताया गया, एज लिमिट मतलब फोर्टी फोर फिर फोर्टी वन। नेक्स्ट आप देखो मेडिकल ऑफिसर ई वन ग्रेड के लिए वैकेंसी है, जहाँ पे सीनियर मेडिकल ऑफिसर और थर्टी एट एज लिमिट और क्वालिफिकेशन आपके सामने बताया गया। जैसा कि आप सामने देख रहे हो PG degree, D N B in general medicine, general surgeon, ये सब बताया गया है और उसके जो भी रिलेटिव बता दिए गए हैं। थर्टी एट ईयरली एज लिमिट है। नेक्स्ट आप देखो manager, manager E three grade के लिए वैकेंसी है और वो भी इसमें आपको बताई गई है कि मेडिकल ऑफिसर और मैनेजर हाइड्रोलिक मेंटेनेंस के यूटिलिटी के लिए वैकेंसी है ई थ्री, जहाँ पे सब बताया गया। जैसे हाइड्रोलिक के लिए बी बी टेक में आ गया मैकेनिकल से, पोस्ट ग्रेजुएशन एक्सपीरियंस जो at least seven year experience in executive तो आफ्टर जो बी बी टेक। और आपको बता दें कौन कौन सी ब्रांचेस हैं, जैसे और रिलेटिव ब्रांचेस बता दी गई आपको। नेक्स्ट आप देखोगे दोस्तों तो deputy manager E two grade, तो यहाँ पे आपको बता दी गई सारी की सारी चीज़ें हैं। और जैसे ही दोस्तों आप देखोगे assistant manager E one grade, तो सबके लिए यहाँ पे देखो, आप देखो manager mechanical power engineering maintenance E three grade के लिए B B tech full time mechanical और मैनेजर मैकेनिकल, तो यहाँ पर बी बी टेक मैकेनिकल से मांगा गया, पोस्ट ग्रेजुएशन चलेगा, at least seven year experience होना चाहिए। आप देखो assistant manager E one grade, जो assistant manager B O E, assistant manager safety के लिए वैकेंसीज हैं, वो आपको कैटेगरी वाइज बता दी गई हैं, ठीक है।
और सबके लिए यहाँ पे देखो मैनेजर इलेक्ट्रिकल रॉड मिल, तो उसके लिए B B tech electrical electronic electrical and electronics electronics instrumentation electronics and communication और सात साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए एटलीस्ट। और यहाँ बता दिया गया जो जो उससे रिलेटिव चाहिए, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट बात करूँ मैं तो post S three to S one grade सब दिए गए हैं, माइंस फोरमैन से रिलेटिव है, टेक्नीशियन, ये सब के लिए बताया गया यहाँ पे, ठीक है। और आप देखोगे ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के लिए वैकेंसीज है, सब बता दी गई हैं, केमिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और मेटलर्जी। और सामने आप देखो deputy manager geology, thirty two year age limit, master degree MSc मांगा गया है या कोई मास्टर डिग्री है जियोलॉजी से चलेगा, चार ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यहीं पे आप देखोगे बीओई असिस्टेंट मैनेजर तीस ईयर एज लिमिट और बी बी टेक मांगा mechanical, electrical, chemical, power plant और प्रोडक्शन इंस्ट्रूमेंटेशन होना चाहिए आपके पास। यहाँ पे बीओई सर्टिफिकेट होना कंपलसरी है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों, आप देखोगे तो अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के लिए वैकेंसी है। जहाँ पे आप देखोगे तो electrician, instrument, electronics, heavy vehicle driver, और यहाँ पे आप सामने देखोगे तो यहाँ पर असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी के लिए जो है B B tech full time चाहिए। और यहाँ पे आपको बता दिया किसी अच्छे इंस्टीट्यूट से होना चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यहाँ पर जो है डिप्लोमा इन सेफ्टी या पीजी डिग्री, एक्सपीरियंस हजार्स इंडस्ट्री। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे और भी कई चीज़ें बताई गई आपको, जो वहाँ पे बताई गई थी उसके लिए, जैसे फोरमैन के लिए क्या क्या है तो यहाँ पे बताया गया है मैट्रिक और with three year experience, diploma in mining, government institute से, अच्छे इंस्टीट्यूट से होना चाहिए, वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए। ऐसे इस तरीके से ऑपरेटर, टेक्नीशियन सबके लिए यहाँ पे बताया गया। आप देखो कि सबके लिए क्वालिफिकेशन क्या है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको बताई गई एज लिमिट के साथ। अगर आपका रिलेटिव है तो इधर अप्लाई भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो और भी वो हैं, कई चीज़ें आपको बताई गई हैं, रिजर्वेशन है क्या क्या, वो सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं जिन्हें आपको अच्छे से देख लेना है। हाइट कितना चाहिए, वेट कितना चाहिए, फिजिकली भी सारी चीज़ें आपको, फिजिकल कितना, वो इस हिसाब से भी यहाँ पर रखा गया है, ठीक है। और यहाँ पे आपको बे वो स्केल ऑफ पे बताया गया है कि ई फोर के लिए क्या रहेगा, ई टू के लिए, ई वन के लिए, ई थ्री के लिए क्या रहेगा, वो सारी चीज़ें, एस वन एस टू के लिए क्या रहेगा, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दोस्तों समझा दी गई हैं, ठीक है। क्या क्या रहेगा आप सामने देख सकते हो।
सिलेक्शन का तरीका, तो यहाँ बताया गया कि सिलेक्शन का तरीका senior consultant, consultant, senior medical officer, तो यहाँ पे इंटरव्यू बेस आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। और कैटेगरी वाइज भी जो भी छूट है वो मिलेगी यहाँ। नेक्स्ट सिलेक्शन है managers, medical officers, assistant manager safety, assistant manager BOE, deputy manager geology, deputy manager mining, manager electrical, manager maintenance, उसका किस बेस पे होगा। तो ऑनलाइन टेस्ट हो गया यहाँ पे, और यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट होने के बेस पे आपको यहाँ पे जो है सेलेक्ट और इंटरव्यू के बेस पे सेलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। दोनों चीज़ों के बेस पे आपका सेलेक्ट सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट है बाकी की सिलेक्शन का तरीका, बाकी के, के लिए ऑनलाइन टेस्ट और वो जो स्किल टेस्ट होगा और उस बेस पे आपका यहाँ पे जो है सिलेक्शन होगा। बाकी के जितने भी हैं बता दिया गया सामने। नेक्स्ट बात आती है कि यहाँ एप्लीकेशन फ़ी चार्ज क्या होगा। तो फ़ी चार्ज यहाँ पर दोस्तों बताया गया है ई वन एंड एबव सात सौ रुपये, जो general O B C W S के लिए, बाकी की कैटेगरी के लिए भी बताया गया है। एस थ्री के लिए पाँच सौ, एस वन के लिए थ्री हंड्रेड, बाकी कैटेगरी के लिए छूट दिया गया, बता दिया गया यहीं पे। अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना रहेगा, तो यहाँ पे आपको बताया गया है वेबसाइट, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको SAIL कैरियर्स डॉट कॉम यहाँ पे लिखा हुआ है, उसी पर आपको जाना रहेगा और वहाँ जाके आपको ये सारी चीज़ें अप्लाई करना रहेगा। पूरा स्टेप बाय स्टेप यहाँ बताया गया कैसे कैसे अपलोड डॉक्यूमेंट, पेमेंट जो आपको करना है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे जो है दोस्तों आपको बताई गई हैं। जनरल कंडीशंस बता दी गई हैं और इसका जो लास्ट डेट है और स्टार्टिंग डेट है वो बता देते हैं। तो इसका स्टार्टिंग डेट है छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस, लास्ट डेट है सत्रह बारह दो हज़ार बाईस। तब तक आप इसलिए इसे अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट वैकेंसी दोस्तों आप देखोगे broadcast engineering consultants India limited में वैकेंसी है। यहाँ फ्रेशर के लिए वैकेंसी, जैसे G E T, post graduation engineering training, P G G E T. तो यहाँ पे आपको B tech B E one year experience, M E M tech fresher चलेगा, एज लिमिट ट्वेंटी सिक्स, पेमेंट आपको बताया गया है, रिलेटिव एक्सपीरियंस क्या चाहिए वो बता दिया गया है, किसको प्रेफरेंस मिलेगा, जैसे वो ऑटो प्रोजेक्ट इंजीनियरिंग, उसे यहाँ पर प्रेफरेंस मिलेगा और ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। Junior engineer, engineer electric vehicle, तो B B tech electrical mechanical with three to five year experience similar.
ठीक है, और रिलेटिव बता दिया गया, कब प्रेफरेंस मिलेगा वो भी बता दिया गया। Next technician lab instrumentation ITI, यहाँ पर आईटीआई मांगा गया इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, दो साल का एक्सपीरियंस, पेमेंट बता दिया गया है। रिलेटिव एक्सपीरियंस क्या चाहिए वो भी बता दिया गया, कब प्रेफरेंस दिया जाएगा वो चीज़ भी यहाँ क्लियर कर दी गई है। नेक्स्ट बात करूँ टेक्नीशियन व्हीकल टेस्टिंग डिप्लोमा, जहाँ पर दोस्तों diploma mechanical automobile after twelfth with five year experience, अट्ठाईस ईयर एज लिमिट, पेमेंट बता दिया गया है। एक्सपीरियंस क्या चाहिए वो बता दिया गया, कब प्रेफरेंस मिलेगा वो भी बता दिया गया है। नेक्स्ट टेक्नीशियन, तो यहाँ पर डिप्लोमा चाहिए और डिप्लोमा मैकेनिकल ट्वेल्थ के बाद चाहिए, फाइव ईयर एक्सपीरियंस, पेमेंट बता दिया, एक्सपीरियंस रिलेटिव सारी चीज़ें बता दी गई। यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना रहेगा, W W W dot B E C I L dot com के कैरियर ऑप्शन में जाना जाएगा, वहाँ जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है, अप्लाई करना है। ठीक है, इसका लास्ट डेट क्या है तो 24 नवंबर 2022 इसकी लास्ट डेट है, तब तक आप यहाँ पर अप्लाई दोस्तों कर सकते हो। अप्लाई का तरीका पूरा यहाँ पर समझाया गया आपको, यहाँ पर अच्छी तरीके से देख सकते हो क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या क्या चाहिए, सारी चीज़ें। नेक्स्ट वैकेंसी दोस्तों Jammu and Kashmir service selection board में है। यहाँ पर देखो जो वैकेंसी है वो बता दिया गया है और यहाँ पे पूरा जो है one zero four five vacancy है टोटल। तो इसका स्टार्टिंग डेट इक्कीस ग्यारह दो हज़ार बाईस है, लास्ट डेट बीस बारह दो हज़ार बाईस है। यहाँ पे जो वैकेंसीज़ हैं मैं आपको बता दूँ, इस वैकेंसी को फाइनली वहाँ का लोकल बंदा ही फॉर्म फिल कर सकता है। यहाँ पर क्लियरली लिखा है, पढ़ सकते हो। यहाँ पे मैं आपको शॉर्टकट में ही बताऊँगा। यहाँ पर वैकेंसी सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं। फाइनली जो वैकेंसीज हैं ना, इनमें जो क्वालिफिकेशन मांगा है वो डिप्लोमा मांगा है। मैं आपको देखो दिखा देता हूँ और शो कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर जो डिप्लोमा ही मांगा हुआ है। यहाँ पर जो वैकेंसी है डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग के लिए है, या ईएमआई आपने कर रखा है तो भी, या थ्री ईयर आपने मैकेनिकल से कर रखा है तो भी चलेगा। ठीक है, और देखो वैकेंसी सिविल वाले के लिए एट डबल फाइव और मैकेनिकल के लिए one nine zero, junior engineer के लिए वैकेंसी है। और पूरा आपको बता दिया कैटेगरी वाइज। अब बात मैं डायरेक्ट चाहूँगा एप्लीकेशन कैसे भरना है, तो आपको जाना रहेगा S S B J K dot O R G dot in, वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन ये पूरा कर देना होगा। ठीक है, जो भी एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है वो आपको पे करनी रहेगी और एप्लीकेशन एप्लीकेशन फिल कर देना रहेगा।
नेक्स्ट जो है वैकेंसी यहाँ पे दोस्तों, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा Teerth agro technology private limited Shaktiman group company vacancy है। यहाँ पे आईटीआई के लिए 300 वैकेंसी है। एज लिमिट 18 से 40 और आपके पास जो आईटी होना चाहिए एनसीवीटी जीसीवीटी से होना चाहिए। यहाँ पर fitter, diesel mechanic, motor, turner, welder, अन्य आईटीआई वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ वार्षिक वो बोनस प्लस जो है पीएफ और भी सुविधाएँ मिलेंगी। यहाँ पे वॉकिंग इंटरव्यू का समय जो है बारह ग्यारह दो हज़ार बाईस से उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक है, नौ से पाँच बजे तक होगा। स्थान जो है Teerth agro technology private limited unit second survey number eighty five N S twenty seven और बरूडी टोल नाका पास पास इन गांव हड़मताड़ा और जिला राजकोट में होगा फाइनली। यहाँ पे कुछ अपने जो डॉक्यूमेंट है रेगुलर वो आपको लेके जाने।